Hello friends, how are you? Welcome to my channel atienglishacademy. आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ Parts of Speech discuss करूंगी, जो कि englishgrammar का बहुत अहम हिस्सा है। There are 8 parts of speech: nouns, pronouns, verbs, adverbs, adjectives, prepositions, interjections and conjunctions. Parts of speech का मतलब है काइंड्स ऑफ वर्ड्स, यानी कि जो कन्वर्सेशन हम करते हैं इसमें यूज़ होने वाले वर्ड्स की इकसाम या फिर हिस्से। और जब हम कन्वर्सेशन के हिस्से करते हैं तो हम इस कन्वर्सेशन में यूज़ होने वाले वर्ड्स को इनकी इकसाम की बिना पर ही सेपरेट करते हैं और वर्ड्स की ये इकसाम ही एक्चुअली Parts of Speech कहलाती है। और अब मैं ये parts of speech step by step explain करूँगी। Let's start. Noun. Noun को उर्दू में इस्म कहते हैं। The name of anything visible or invisible is called a noun. यानी कि किसी भी चीज़ का नाम चाहे वो नज़र आए या फिर ना आए, इसको नाउन कहते हैं। For example, Ali, goat, books, hotel, ideas etcetera. और नाउन चार तरह के होते हैं। Nouns of pronouns, nouns of places, nouns of things and nouns of ideas and feelings. यहाँ पर मैंने सिर्फ नाउन्स की टाइप्स ही बताई हैं और नेक्स्ट वीडियो में मैं इनको एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगी, क्योंकि ये टॉपिक थोड़ा बड़ा है एंड I think कि नाउन्स के ऊपर अलग से वीडियो होनी चाहिए। प्रोनाउंस इसम ज़मीर। Those words which we use instead of a noun in the sentence are called pronouns. For example, he, she, it, they, we, you, etc. इसका मतलब ये है कि जो इसम नाउन को रिप्लेस करने के लिए हम यूज़ करते हैं उसको प्रोनाउन बोलते हैं। आइए अब इसके एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। Ali is my best friend and he is a good boy. जैसा कि पहले मैंने आपको बताया है कि प्रोनाउन नाउन को रिप्लेस करने के लिए यूज़ होता है। इस एग्जाम्पल में आप देख सकते हैं कि फर्स्ट सेंटेंस में मैंने अली यूज़ किया है, अली एक नाउन है, और सेकंड सेंटेंस में मैंने अली की जगह पर ही यूज़ किया है और ही एक प्रोनाउन है। इस एग्जाम्पल के थ्रू आप इजीली समझ सकते हैं कि नाउन और प्रोनाउन में क्या डिफरेंस है और प्रोनाउन किस तरह से नाउन को रिप्लेस करता है।
वर्ब, वर्ब को उर्दू में फ़ेल कहते हैं और फ़ेल से किसी काम का करना या होना या फिर सहना मुराद है। यानी जो लफ्ज़ किसी काम या अमल वगैरह को ज़ाहिर करता है उसको हम वर्ब बोलते हैं। और इंग्लिश में इसकी definition ये है, it is an action which a noun or pronoun performs in this sentence. मसलन यहाँ पर हमारे पास कुछ एक्शन वर्ड्स हैं, sleep, weep, come, write, read etcetera. और अब हम इसको सेंटेंस में यूज़ करके देखते हैं कि सेंटेंस में एक्शन वर्ड्स किस तरह से यूज़ होते हैं। यहाँ पर एग्जांपल के लिए मैंने टू सेंटेंसेस लिए हैं। She doesn't exercise daily, वो रोज़ाना वर्जिश नहीं करती। इस सेंटेंस में वर्जिश करने का काम हो रहा है और हमने ये पढ़ा था कि वर्ब का मतलब यही है कि कोई काम या एक्शन। तो इस सेंटेंस में एक्सरसाइज जो है वो हमारा वर्ब है। और दूसरे सेंटेंस में we help our friends, हम अपने दोस्तों की मदद करते हैं। और इस सेंटेंस में मदद करने का काम हो रहा है, हेल्प करने का काम हो रहा है। It's mean कि इस सेंटेंस में हेल्प हमारा वर्ब है। एडजेक्टिव, एडजेक्टिव को उर्दू में इसम सिफ्त बोलते हैं और इसकी definition ये है, those words that qualify a noun or a pronoun in the sentence. Simple अल्फाज में हम ऐसे कहेंगे कि जब हम किसी की अच्छाई और बुराई करते हैं तो उस वक़्त हम जो वर्ड यूज़ कर रहे होते हैं वही एक्चुअली हमारे एडजेक्टिव्स होते हैं। और वो वर्ड्स ये हो सकते हैं small, big, good, bad, silly, red etcetera. आइए आप examples के थ्रू हम एडजेक्टिव को समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर मैंने दो examples ली हैं। फर्स्ट सेंटेंस है it is a small bag. इस सेंटेंस में स्मॉल हमारा एडजेक्टिव है क्योंकि ये नॉन की क्वालिटी बता रहा है। और second sentence Ali is an intelligent boy. इस सेंटेंस में इंटेलिजेंट हमारा एडजेक्टिव है क्योंकि ये हमें नाउन की यानी अली की क्वालिटी बता रहा है कि अली एक ज़हीन लड़का है। यहाँ पर इंटेलिजेंट की जगह कोई भी क्वालिटी आ सकती है। इससे हमें ये पता चलता है कि एडजेक्टिव हमें किसी नाउन या प्रोनाउन की क्वालिटी बताने के लिए यूज़ होता है। और नंबर फाइव पे आता है adverb. An adverb describes some verbs and adjectives or an other adverbs in the sentence. यानी वर्ब्स, एडजेक्टिव्स और दूसरे एडवर्ब्स को एक्सप्लेन करने के लिए, डिस्क्राइब करने के लिए एडवर्ब यूज़ होता है। या फिर आप सिंपल अल्फाज में ऐसे भी कह सकते हैं कि जब आपको ये पता चल जाए कि कोई काम हो रहा है तो आप ये भी ज़रूर जानना चाहते हैं कि ये काम कब, कैसे और कहाँ हो रहा है। यानी आपके माइंड में तीन क्वेश्चन ज़रूर आते हैं, how, where, when.
और एडवर्ब आपके इन्हीं तीन क्वेश्चन का जवाब देता है। बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि एडवर्ब सिर्फ एल वाई वाले वर्ड्स ही होते हैं, जबकि ये बात दुरुस्त नहीं है। एल वाई के बगैर भी बहुत सारे ऐसे वर्ड्स हैं जो एडवर्ब्स हैं। और आप एडवर्ब को एग्जाम्पल के थ्रू देख लेते हैं। यहाँ पर जो मैंने सेंटेंस लिया है वो ये है, द चाइल्ड इज़ वीपिंग, यानी कि बच्चा रो रहा है। वीपिंग यहाँ पर वर्ब के तौर पर यूज़ हुआ है। सेंटेंस तो ये भी ठीक है। और इसी सेंटेंस को अगर मैं इस तरह से लिखती हूँ तो बात ज़्यादा वाज़ेह हो जाती है, the child is weeping bitterly. और इस सेंटेंस में बिटरली वीपिंग के साथ एज एडवर्ब यूज़ हुआ है और एडवर्ब वर्ब के मीनिंग में इजाफा कर रहा है। प्रेपोजिशन, इसका मतलब है हर्फ़ जार और इसकी definition है preposition is a word that connects nouns, pronouns और phrases to the other words in a sentence. और इससे हमें ये बात समझ आती है कि नाउन्स, प्रोनाउंस और फ्रेजेस का दूसरे वर्ड्स के साथ कनेक्शन और रिलेशनशिप जाहिर करने के लिए प्रेपोजिशन यूज़ की जाती है। इंग्लिश लैंग्वेज में प्रेपोजिशन पर इतनी तवज्जो नहीं दी जाती, लेकिन इनका इस्तेमाल अच्छी इंग्लिश बोलने के लिए इंतहाई ज़रूरी है, क्योंकि मुख्तलिफ़ अल्फाज के साथ मुख्तलिफ़ प्रेपोजिशन के इस्तेमाल से इनका मीनिंग बिल्कुल बदल जाता है। आइए अब इसकी कुछ examples देख लेते हैं। और अब इन examples में मैं आपको बताती हूँ कि किस तरह से प्रेपोजिशन वर्ड को एक दूसरे के साथ कनेक्ट करती है और प्रेपोजिशन के चेंज होने से किस तरह से मीनिंग चेंज होते हैं। और पहले मैं आपको बताती हूँ कि प्रेपोजिशन वर्ड्स को एक दूसरे के साथ किस तरह से रिलेट करती है। पहला सेंटेंस देख लें, we are living in a big city, मतलब हम एक बड़े शहर में रहते हैं। यहाँ पर प्रेपोजिशन इन यूज़ हुई है जो कि ये जाहिर कर रही है कि लिविंग और सिटी का एक दूसरे के साथ क्या रिलेशन है। अगर हम प्रेपोजिशन इन को यहाँ से हटा देते हैं तो हमें सेंटेंस का मतलब नहीं समझ आएगा। और अब मैं आपको बताऊंगी कि डिफरेंट वर्ड्स के साथ डिफरेंट प्रेपोजिशन यूज़ करने से किस तरह से वर्ड्स के मीनिंग चेंज हो जाते हैं। यहाँ पर मैंने तीन सेंटेंसेस लिए हैं और तीनों में डिफरेंट प्रेपोजिशंस यूज़ की हैं। फर्स्ट सेंटेंस है we are living in a big city, हम एक बड़े शहर में रहते हैं। इस सेंटेंस में प्रेपोजिशन इन यूज़ हुआ है। और दूसरा सेंटेंस है we were flying across the city, हम शहर के आसपास परवाज़ कर रहे थे। इस सेंटेंस में प्रेपोजिशन अक्रॉस यूज़ हुआ है। और थर्ड सेंटेंस है the plane was exactly over the city, जहाज़ शहर के ऐन ऊपर उड़ रहा था। और इस सेंटेंस में प्रेपोजिशन ओवर यूज़ हुआ है। आपने देखा कि डिफरेंट वर्ड्स के साथ डिफरेंट प्रेपोजिशंस यूज़ करने से किस तरह से वर्ड्स के मीनिंग चेंज हो जाते हैं। और नंबर सेवन पे आता है कंजक्शन। इसका मतलब है हरूफ रब्त और इसकी definition है conjunction is a word that join two words, phrases और सेंटेंसेस। इसका मतलब ये है कि वो वर्ड्स जो दो फ़िक्रात या फिर दो अल्फाज या फिर दो फ्रेजेस को मिलाने के लिए यूज़ होते हैं, उनको हम कंजक्शन बोलते हैं। और वो अल्फाज इस तरह के होते हैं and, but, before, because, etcetera. आइए अब इसकी एग्जाम्पल देख लेते हैं। एग्जाम्पल के लिए मैंने यहाँ पे दो सेंटेंसेस लिए हैं। You may go when you want. When यहाँ पे एक कंजक्शन के तौर पर यूज़ हुआ है। Work hard lest you should fail. बजाय इसके कि तुम फेल हो जाओ, मेहनत करो। और लेस्ट यहाँ पे एज आ कंजक्शन यूज़ हुआ है। लास्ट में हमारे पास आता है इंटरजेक्शन और इसकी definition है interjection is a short word that show suddenly feelings और इमोशंस। इसका मतलब है कि इंटरजेक्शंस हमारे इमोशंस या फिर फीलिंग्स को शो करते हैं और एक ही वर्ड के ज़रिए हम अपनी फीलिंग्स का इजहार कर सकते हैं। और वो वर्ड्स ये हैं ओह, आउच, आहा, हुर्रा, वाओ, एटसेट्रा। अब इन शॉर्ट्स वर्ड को हम एग्जाम्पल में यूज़ करके देखते हैं। Let's suppose कि आप मैच देख रहे हैं और मैच देखते हुए आप कहते हैं ओह what a fine shot. और जब आपकी फेवरेट टीम जीत जाती है तो आप खुशी के साथ कहते हैं हुर्रा we have won. और इसके साथ ही हमारी Parts of Speech की वीडियो ख़त्म होती है। I hope कि आपको अब अच्छी तरह से समझ आ गई होगी कि Parts of Speech क्या होते हैं। और फिर भी अगर आपके माइंड में कोई क्वेश्चन हो तो आप इजीली कमेंट बॉक्स में जाके पूछ सकते हैं। Thank you and अल्लाह हाफिज़।